So friends, जैसे कि आप सभी को पता है कि आपका जो NEET एग्ज़ाम है वो मई के महीने में है, सात तारीख को है। अभी आपके पास प्रॉपर टाइम है एनटीए के रूल्स और रेगुलेशन को समझने के लिए। यहाँ पर एनटीए की ऑफिशियल जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर एनटीए ने बताया है कि जिस दिन आपका एग्ज़ाम है उस दिन आपको कैसे जाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। जो बच्चे एक बार NEET एग्ज़ाम दे चुके हैं उनको ये रूल्स बेहतर पता होंगे कितने इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि हर साल बहुत से बच्चे इस रूल को तोड़ने का प्रयास करते हैं और अनफॉर्चुनेटली के साथ में वो होता है जो उन्होंने सपने में सोचा नहीं होगा। तो आप सभी फ्रेशर बच्चे इस वीडियो को बहुत केयरफुली देखें और एनटीए के दिए गए सुझाव को समझते हुए चलें। देखिए, अनफेयर का तरीका उन्होंने बता दिया है कि कोई भी बच्चा किसी दूसरे बच्चे को या उससे आगे निकलने के लिए कोई भी गलत स्टेप लेगा तो वो डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा NEET एग्जाम से। कई सारे पॉइंट्स एनटीए ने बताए हैं। एनटीए ने पहले पॉइंट में बताया है कि कोई भी आर्टिकल, डिवाइस, एसेसरी, ठीक है ना, स्टेशनरी, ये सब चीज़ें आपको एग्ज़ाम में लेकर नहीं जाना है। कोई भी मेटेलिक सामान भी आपको एग्ज़ाम में लेकर नहीं जाना है। अगर आप लेकर जाएंगे पेपर के समय तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। दूसरी बात, उसने बहुत सिंपल से कहा कि using someone to write the examination. बहुत से बच्चे क्या सोचते हैं कि वो अपनी जगह पर अपने किसी भाई, किसी सीनियर को भेज देंगे एग्जाम देने के लिए, फोटोशॉप से फोटो चेंज कर देंगे एडमिट कार्ड में, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको एनटीए पकड़ लेगा, क्योंकि उसके पास जो हाईली मेटल डिटेक्टर और जो मतलब एडवांस टेक्नोलॉजी की चीज़ें हैं वो उनसे आपको वेरीफाई करता है और आप वहाँ पर पकड़ लिए जाएंगे। तो आप ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। सी चीज ऑप्शन बताया गया है ब्रेकिंग एग्जामिनेशन रूल, यानी जब आप एग्जामिनेशन सेंटर पे जाएंगे तो आपको किसी प्रकार का रूल वहां पर ब्रेक नहीं करना है, आपको टाइम टू टाइम पहुंचना है। अगर एंट्री टाइम क्लोज हो चुकी है तो आपकी एंट्री नहीं होगी, आप कुछ भी प्रयास कर लें, ठीक है। तो आप इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखें। Assisting other candidate to engage in malpractice giving receiving assistant directly और indirectly any kind of attempt to, ठीक है। जब आप सेंटर पर जाएंगे तो आप किसी भी बच्चे से कांटेक्ट नहीं करेंगे पेपर को असिस्ट करने के लिए, पेपर से आंसर पूछने के लिए, ठीक है। राइटिंग क्वेश्चन टू आंसर, मतलब आपको कोई भी क्वेश्चन या आंसर जो है आपकी आंसर शीट पे आपको मेंशन नहीं करना है, अदरवाइज आपकी कॉपी वहीं पे रिजेक्ट कर दी जाएगी और फिर आपको उसके नंबर्स भी नहीं मिलेंगे। आपको आंसर शीट, आपके पेज जो टेस्ट बुकलेट है उनको किसी को भी मोड़ना नहीं है। जैसे आपको पेपर मिलेगा आपको पूरा फोकस पेपर को सॉल्व कर कर इजी वे में आंसर शीट को फिल करना है, पेपर को मोड़ना नहीं है। इसके अलावा किसी भी प्रकार के व्यक्ति से, टीचर से, स्टाफ से आपको कोई भी कॉन्ट्रैक्ट सेंटर पे नहीं करना है। सिंपल सा आपको एक इजी वे में जाना है, एंट्री करना है, पेपर सॉल्व करना है, आंसर फिल करना है, that's it. बाकी आपको वहाँ किसी प्रकार का रिलेशन नहीं फैलाना है और ना किसी से आप आंसर पूछने का प्रयास करेंगे, अदरवाइज वहाँ पर अगर आपने गलती की तो आपका जो पेपर है वो सीधे ही आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे, ठीक है। Talking any the answer sheet, ठीक है, copying M R out of the exam hall, मतलब आपको take sorry taking away the answer sheet, आपको सेंटर से पहले ओरिजिनल आंसर शीट को लेकर बाहर नहीं निकलना है। इसके अलावा Taking away the admit card out of the examination hall room, ठीक है। तो बहुत आसान पॉइंट्स हैं, आपको बस समझना चलना है। Smuggling out of question paper और its part to smuggling out answer sheet part behalf थे, ठीक है। तो बहुत सारे पॉइंट्स एनटीए ने बताए हैं, यहाँ पर आप इसको देख लीजिए। किसी भी चीज़ को आप जब सेंटर पे जाएंगे तो बहुत ध्यान से करेंगे। एक सिंपल सा मैं आपको इन सभी पॉइंट्स का वो बता दूं कि चीटिंग के बारे में या किसी सोर्स के बल पर एग्ज़ाम के बारे में या क्लास में किसी से बात करने के बारे में, किसी भी मेटल, ब्लूटूथ, मोबाइल फ़ोन के बारे में सोचना भी मत आप। अगर आप ऐसा करेंगे तो सीधे से आप एनटीए की नज़रों में आ जाएंगे और एनटीए आपको एग्ज़ाम से डिसक्वालीफाई कर सकता है, आपके ऊपर एफआईआर कर सकता है और आपके प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा ओएमआर सीट में किसी प्रकार की टेम्परिंग करना या गलत इन्फॉर्मेशन देना, इन सब चीज़ों को भी एनटीए ने बहुत क्लियरली आपको मना कर दिया कि आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। आपको अपनी इन्फॉर्मेशन, मम्मी पापा की information, signature, thumb impression, booklet number, roll number, इन सब चीज़ों को बहुत क्लियर जो है क्लियर शब्दों में साफ साफ फिल करना है, काट पीट नहीं करनी है। अदरवाइज़ जो मशीन है वो आपकी ओएमआर सीट को एक्सेप्ट नहीं करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने एक पूरा डिटेल दे दिया गया है, आप इस रूल को पढ़ लें, समझ लें और उसके बाद NEET एग्ज़ाम के लिए सेंटर पे जाइएगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत चीज़ें हैं। Any other malpractice declare the unfair means by the NTA, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे पॉइंट्स का मैंने आपको इन शॉर्ट सब कुछ समझा दिया है, ठीक है। सेंटर पे आप जब लेके जाएंगे तो वहाँ पर आपको एडमिट कार्ड आपके पास रहेगा, ठीक है ना, आपके पास फोटोग्राफ्स रहेंगे, उन सब चीज़ों पे मैं आपको डिटेल वीडियो दे दूंगा। फिलहाल के लिए आप इस रूल को समझ लीजिए। सिंपल सा मतलब है कि आप जब सेंटर पे जाएंगे तो आपको सिंपल तरीके से जाना है, कुछ भी दिमाग एक्स्ट्रा नहीं लगाना, किसी से बात नहीं करना है, ना तो आपको नकल करना है, ना नकल किसी से पूछना है और ना किसी प्रकार की डिवाइस लेकर जाना है। सेंटर पे आपको टीचर से बदतमीजी नहीं करनी है, आप लेट एंट्री नहीं, टाइम टू टाइम एंट्री, सारी चीज़ें एंट्री के लिए बता दी हैं, आप इन चीज़ों को समझ लीजिएगा और अपने एग्जाम में अच्छा स्कोर करिएगा। सो, इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।